साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मैथ्यू आर्नोल्ड और मैथ्यू आर्नोल्ड की बायोग्राफी और इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क पर आधारित कुछ Multiple choice questions होंगे, एमसीक्यूज होंगे, जिनकी संख्या एक से पचास तक है। दोस्तों, ये वीडियो अंत तक देखते रहिएगा, ये इम्पोर्टेंट भी है और आपको बहुत हेल्प करेगी PGT के एग्ज़ाम में या कोई जूनियर सुपरिटेंडेंट का जो एग्ज़ाम हम लोगों का होने वाला है उसमें भी आपको मदद करेगा। तो चलो हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये समझ लीजिएगा, Multiple choice questions को शुरू करने से पहले मैं ये बता दूँ कि जो मैथ्यू आर्नोल्ड है उनके जितने भी फेमस वर्क हैं, आपको मैथ्यू आर्नोल्ड के कौन-कौन से फेमस वर्क पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। तो समझिए, जैसे एसे इन क्रिटिसिज्म को पढ़ना है आपको, कल्चर एंड एनार्की को, लिटरेचर एंड डॉगमा को, God and Bible, God and the Bible को। इसके बाद Rugby Chapel, Thyrsis, the scholar gypsy, Empedocles on Aetna, Sohrab and Rustum, memorial verses to Wordsworth. ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क हैं दोस्तों, आ, जिनको आपको पढ़ कर के जाना है और मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। चलो शुरुआत कर लेते हैं वीडियो की। <clears throat> इसका सबसे पहला ही क्वेश्चन ये है कि मैथ्यू आर्नोल्ड स्टार्टेड, शुरू करते हैं इस करियर को एज। मैथ्यू आर्नोल्ड ने अपने करियर की शुरुआत इस प्रकार की, तो कैसे की थी? इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल के रूप में दोस्तों। कैसे की थी? Inspector of school. दूसरा क्वेश्चन हमारा है, hearing the death of Arnold in an accident a certain critic remarked, यानी कि एक दुर्घटना में आर्नोल्ड की मौत की खबर सुनकर, समझिएगा मैं एक एक चीज़ को हिंदी में इसलिए बोलता हूँ, और एक दुर्घटना में मैथ्यू आर्नोल्ड की मौत की खबर सुनकर एक आलोचक ने टिप्पणी की, रिमार्क किया, वो आलोचक कौन सा था आपको ये बताना है दोस्तों। तो there goes our last Greek, क्या उन्होंने क्या रिमार्क किया था, वो रिमार्क आपको बताना है। There goes our last Greek, ये वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, ठीक होगा, ए वाला। अगला क्वेश्चन है थर्ड नंबर, मैथ्यू आर्नोल्ड की कविता, यानी कि जो मैथ्यू आर्नोल्ड थे rose to the position of chairmanship of poetry at, यानी कि जो मैथ्यू आर्नोल्ड थे उन्होंने चेयरमैनशिप ऑफ पोएट्री यानी कि कविता की अध्यक्षता के पद पर पहुँचे थे, तो कहाँ? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में। ए वाला ऑप्शन सही है हमारा। <clears throat> फोर्थ वाला, Arnold won a prize at Rugby school for his poem. Matthew Arnold ने अपनी कविता के लिए, वो कविता कौन सी थी, उस कविता का आपको नाम बताना है जिसको रग्बी स्कूल में पुरस्कार जीता था, तो उसका नाम बताना है। तो क्या था? एलरिक एट रोम, ए वाला ऑप्शन सही है। एलरिक एट रोम के लिए मैथ्यू आर्नोल्ड को रग्बी स्कूल में पुरस्कार मिला था दोस्तों।
इतना क्लियर हो गया। अगला नेक्स्ट, कहीं पर कोई कंफ्यूजन हो साथियों तो हमारे, अ, कमेंट बॉक्स में भी आप लोग बता सकते हो, और लास्ट में आपको दो तीन क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में करने के लिए भी हम देंगे बीच-बीच में। According to Matthew Arnold, who is next to Shakespeare and Milton? Arnold के अनुसार शेक्सपियर और मिल्टन के बाद कौन है? Who is next? Shakespeare और मिल्टन के बाद कौन है आपको बताना है। तो कौन है? विलियम वर्ड्सवर्थ। ए वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। Next question, question number six. Question number six हमारा क्या कहता है कि आर्नोल्ड डिफाइंस पोएट्री दस। इस प्रकार पोएट्री इंपॉर्टेंट है, इसको ये आ, अपने आप में ही पोएट्री की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। Poetry is a criticism of life under the condition of fixed for such a criticism by the laws of poetic truth and poetic beauty. इसको आपको समझना है, यानी कि आर्नोल्ड ने कविता को इस प्रकार परिभाषित किया, कविता जीवन की आलोचना है। Poetry is a criticism of life का मतलब क्या हुआ? कविता जीवन की आलोचना है, और इस तरह की आलोचना के लिए काव्य सत्य और काव्य सौंदर्य के नियमों पर आधारित शर्तों के तहत इसमें क्या करते हैं, तो इसी में आपको बताना है साथियों कि चार ऑप्शन में से कौन सा, यानी कि ये जो डेफिनेशन दी है इन्होंने वो किस में दी है। तो इन्हों, इनका एक बहुत ही फेमस वर्क था मैथ्यू आर्नोल्ड का, essay on the study of poetry. Essay on the study of poetry, इसमें मैथ्यू आर्नोल्ड ने पोएट्री की परिभाषा को डिफाइन किया था कि poetry is a criticism of life under the condition fixed for such a criticism by the laws of poetic truth and poetic beauty. याद बनाए रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। <clears throat> देखो सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, इतने क्वेश्चन लगा लीजिए। मैं यकीन से कहता हूँ आपका PGT में या जो भी हमारा जूनियर सुपर टेट होगा उसमें एक भी क्वेश्चन बचने वाला नहीं है। बस पेशेंस के साथ अगर आप तैयारी करते रहेंगे आपका कल्याण निश्चित होगा। That means आपको सफलता हर हाल में मिलेगी। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मैथ्यू आर्नोल्ड का पहला, आ, सोनेट भी, आ, पहला सोनेट नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट सोनेट है इनका कि others abide by our question, thou art free, we ask thou smilest art still and art still.
मैथ्यू आर्नोल्ड ने एक सोनेट लिखा था शेक्सपियर, उसमें मैथ्यू आर्नोल्ड ने शेक्सपियर की प्रशंसा की ये लाइन बोल करके, और इस सोनेट की शुरुआत ही यहीं से होती है दोस्तों। तो और इस सोनेट जो शेक्सपियर सोनेट था इसका पब्लिकेशन हुआ था अठारह सौ उनचास में साथियों। नेक्स्ट, तो याद बनाए रहेगा ये लाइन कहीं पर हंस उठते बैठते चलते फिरते, ओके, बस मन में गाते रहिएगा। Other avoids, others avoid our questions thou art free, किसमें? शेक्सपियर सोनेट में है। और ये शेक्सपियर सोनेट किसने लिखा? मैथ्यू आर्नोल्ड ने लिखा। कब लिखा? अठारह सौ उनचास में लिखा। क्यों लिखा? तो विलियम शेक्सपियर से वो बहुत ज़्यादा, विलियम शेक्सपियर के प्रति अपने प्यार, स्नेह, लव, दुलार को प्रदर्शित करने के लिए, उनकी प्रशंसा करने के लिए। क्लियर है? नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट, एक एक लाइन इनकी नोट डाउन कर लीजिएगा कहीं पर। ट्रुथ, सच्चाई, sits upon the lips of dying man. क्या कहा गया है इसमें? <clears throat> ये कहा गया कि मरते हुए आदमी के होठों पर सच बैठता है, यानी कि जो मरता हुआ आदमी होता है वो हमेशा सच बोलता है लास्ट टाइम में। तो दिस लाइन एक्योर, ये लाइन कहाँ से ली गई है? तो ये सोहराब एंड रुस्तम कहाँ से ली गई है? सोहराब एंड रुस्तम से। तो जो सोहराब एंड रुस्तम के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं, ये पहली बार जब पब्लिश हुई थी तो कब पब्लिश हुई थी? अठारह सौ तिरपन में दोस्तों। अठारह सौ तिरपन में ये एक एपिसोड के रूप में पब्लिश हुई थी। इसमें, इसके बाद में इसको बुक के रूप में कलेक्ट किया गया था। जब इसको एक बुक के रूप में, पोएम के रूप में कलेक्ट किया किया गया था इनका, तो इसमें टोटल आठ सौ बानवे लाइनें थी और ये ब्लैंक वर्स में लिखी गई थी दोस्तों। इतना क्लियर हो गया। और सोहराब एंड रुस्तम जो पोएम है वो फिरदौसी की एक पर्शियन एपिक था शाहनामा, वहाँ से लिया गया है दोस्तों। उसमें दो कैरेक्टर थे, सोहराब एंड रुस्तम। अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा है? अर्नोल्ड का culture and anarchy deals with the subject of. जो कल्चर एंड अनार्की है वो किससे डील करता है दोस्तों? तो यहाँ पर थियोलॉजी, किससे डील करता है? थियोलॉजी। और थियोलॉजी का मतलब होता है धर्मशास्त्र, जो बाइबल धर्मशास्त्र, ये इसका हिंदी मीनिंग होता है। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी आपको क्लियर करेगा समझने के लिए कि थियोलॉजी क्या होता है। बाइबल धर्मशास्त्र, यानी कि धर्मशास्त्र होता है, उसको ही हम हिंदी में थियोलॉजी बोलते हैं। तो ये कल्चर, जो मैथ्यू आर्नोल्ड का कल्चर एंड अनार्की है वो किसको डील करता है, किस सब्जेक्ट को? थियोलॉजी को, यानी कि धर्मशास्त्र से। ना तो एजुकेशन, रिलीजन या विक्टोरियन कल्चर नहीं, क्या है? थियोलॉजी, ध्यान रखिए।
अगला मैथ्यू आर्नोल्ड का थायरसिस जो है इज एन इलेजी, एक इलेजी है ऑन द डेथ ऑफ, किसकी मृत्यु से। यहाँ पर थोड़ा सा, अ, ऑप्शन गलत आ गए हैं, माफ़ करिएगा साथियों, अ, प्रिंट से हम ऐसे ही बता देते हैं। देखो मैथ्यू आर्नोल्ड का जो थायरसिस है इज एन इलेजी, एक इलेजी है। इलेजी का मतलब होता है शोक गीत, ऑन द डेथ ऑफ, और वो किसकी मृत्यु से दुखी होकर के मैथ्यू आर्नोल्ड ने थायरसिस को लिखा था। तो इनके एक दोस्त थे आर्थर ह्यू क्लॉग, ओके, उनकी मृत्यु पर उन्होंने थायरसिस को लिखा है। क्लियर है साथियों। नेक्स्ट ग्यारह नंबर पे the basic theme of Arnold's, जो अर्नोल्ड है उनकी बेसिक थीम क्या है, literature and dogma. Literature and dogma जो थे उसकी बेसिक थीम आपको बताना है दोस्तों। लिटरेचर एंड डॉगमा की बेसिक थीम क्या है, तो अगर हम इसके बेसिक थीम की बात करते हैं तो इसमें चार ऑप्शन भी आपको दिए गए हैं, आपको बताना है। तो क्या होगा, थियोलॉजी एंड रिलीजियन करके ए वाला ऑप्शन हमारा क्या है, सही है साथियों। अगला बारह नंबर पे हमारा क्वेश्चन कौन सा है कि Philistines in culture and anarchy, ये जो शब्द है फिलिस्तीन्स वो किस पर स्टैंड फॉर, यानी कि किसके लिए यूज किया गया है। तो याद बनाए रखिएगा ये किसके लिए यूज किया गया है, दी इंग्लिश मिडिल क्लास लोग नहीं होते उसके लिए दोस्तों, यानी कि संस्कृत और अराजकता में फिलिस्तीनियों के लिए। ये किसके लिए, मध्यम वर्ग के लोगों के लिए यूज किया गया है, दी इंग्लिश मिडिल क्लास। ए वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। तेरह नंबर देखो, the story of Sohrab and Rustum is taken from, कहाँ से ली गई है, तो फिरदौसी की शाहनामा से ली गई है। कहाँ से ली गई है, फिरदौसी की शाहनामा से। और पब्लिश कब हुई थी, अठारह सौ तिरपन में पहली बार। ये एक नैरेटिव पोइम है और एपिसोड के रूप में इसको पब्लिश करवाया गया था। टोटल लाइन आठ सौ बानवे है, ब्लैंक वर्स में लिखी गई है दोस्तों। अगला, Arnold calls a certain poet, एक पोइट थे उनके लिए अर्नोल्ड ने कहा था a beautiful but ineffectual angel beating in the void his luminous in vain, who is this poet. वो पोइट कौन है दोस्तों, आपको बताना है। तो वो थे पीबी शैली, पीबी सहेली के लिए बोला गया था। अर्नोल्ड ने एक निश्चित कवि को एक सुंदर लेकिन अप्रभावी परी कहता है, एक सुंदर लेकिन अप्रभावी इनएफेक्चुअल एंजल बोलता है, परी कहता है। Okay, beating in the void his luminous veins in vain, जो उसकी चमकदार जीत को व्यर्थ में धड़कता रहता है, ये उसके लिए बोलते हैं। तो वो कवि कौन है ये बोला गया, तो शैली हैं दोस्तों, PB Shelley. For Matthew Arnold के लिए a poetry of revolt against moral ideas.
मैथ्यू आर्नोल्ड के लिए नैतिक विचारों के खिलाफ विद्रोह की कविता है। नैतिक विचारों के खिलाफ विद्रोह यानी कि जो पोएट्री है, कविता है, वो नैतिक विचारों के खिलाफ विद्रोह है ऐसा। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा? तो a poetry is revolt against life, ए वाला ऑप्शन क्या है, सही है। अगला क्वेश्चन हमारा, इन विच चैप्टर, कौन से चैप्टर में of culture and anarchy does Arnold mention Hebraism and Hellenism. ये दो शब्द कल्चर एंड अनार्की में यूज करते हैं, तो कौन से चैप्टर में यूज करते हैं आपको बताना है। तो वो है चैप्टर नंबर फोर्थ दोस्तों। Empedocles on Aetna is a, Empedocles on Aetna जो है वो क्या है, तो ये कैसी पोइम है एम्पेडोकल्स ऑन एटना। सत्रह नंबर का क्वेश्चन आपको बताना है। एक ड्रामेटिक पोइम है। कैसी पोइम है ये? एक ड्रामेटिक पोइम है। अठारह number question, Arnold said about a poet with him is born our real poetry, who is the poet referred to. इसमें आर्नोल्ड ने एक कवि के बारे में कहा है उसके साथ हमारी असली कविता का जन्म होता है, यानी कि विद हिम उसके साथ is born our real poetry, हमारी असली कविता का जन्म होता है। कवि का उल्लेख किसमें है? ओके, तो आपको बताना है अठारह नंबर का आंसर, तो वो कौन थी? चौसर। अगला question, who called Arnold a propagandist of literature. Arnold को साहित्य का प्रचारक, प्रोपोगेंडिस्ट का मतलब होता है प्रचारक, प्रचारक। लोग, तुमने ये शब्द बहुत सुना होगा कि ये हमारी सरकार के खिलाफ एक प्रोपोगेंडा है। ओके, आ, या आपका प्रोपोगेंडा क्या है? तो प्रोपोगेंडिस्ट क्या होता है? प्रचारक ऑफ लिटरेचर। तो यहाँ पर साहित्य का प्रचारक। और अगला लिखा है एन ओवरवर्क्ड स्कूल इंस्पेक्टर, और अधिक काम करने वाला स्कूल इंस्पेक्टर कौन? तो यहाँ पर आ, कौन था आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, कौन कहता है, फिर से रिपीट कर देते हैं, देखिए इंपॉर्टेंट है। हु कॉल्स अर्नोल्ड, अर्नोल्ड के बारे में ये टिप्पणी किसने की?
ये वाली। तो भाई एक व्यक्ति ऐसा होगा टिप्पणी करने वाला, किसके लिए की, तो वो तो साफ यहाँ पर दिया गया है, अर्नोल्ड के लिए किया गया। लेकिन आपको हु के स्थान पर बताना है कि ये टिप्पणी करने वाला व्यक्ति कौन था। तो वो टिप्पणी करने वाला व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि कौन था, टी एस इलियट। दोस्तों टी एस इलियट ने मैथ्यू अर्नोल्ड के लिए कहा कि a propagandist of literature and an overworked school inspector. मैं हिंदी में बोल दूं कि साहित्य का प्रचारक बोला और एक अधिक काम करने वाला स्कूल इंस्पेक्टर बोला। किसने? टी एस इलियट ने। किसके लिए? मैथ्यू अर्नोल्ड के लिए। इससे ज़्यादा इजी नहीं हो सकती है ये कोटेशन। नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर अगर हम बात करें, Arnold said about the poet, Arnold ने सेड कहा अबाउट अ पोइट, एक पोइट के बारे में कि his poetry is a reality, his philosophy is the illusion. क्या कहा अर्नोल्ड ने? एक कवि के बारे में कहा उनकी कविता वास्तविकता है और उनकी जो फिलॉसफी है वो क्या है, एक इल्यूजन है, एक भ्रम है। कहानी समझिएगा कि उनकी कविता वो वास्तविकता है, उनकी पोएट्री जो है वो रियलिटी है और उनकी जो फिलॉसफी है वो क्या है, एक इल्यूजन है, एक भ्रम है। तो अर्नोल्ड ने एक कौन से कवि के बारे में कहा? अर्नोल्ड को उस कवि, सॉरी, आपको उस कवि का नाम बताना है। चार ऑप्शन फिर आपके सामने हैं, इनमें से चूज करिए कौन सा है बताइए। विलियम वर्ड्सवर्थ। कौन है? William Wordsworth. इक्कीस number question, who is of the view that Matthew Arnold think too much of the usage of literature and too little of its pleasure. किसका विचार है कि मैथ्यू अर्नोल्ड साहित्य के उपयोग के बारे में बहुत कम सोचते हैं और इसके आनंद के बारे में भी बहुत कम सोचते हैं, यानी कि साहित्य के उपयोग और इसके आनंद के बारे में बहुत कम सोचने वाला अर्नोल्ड, मैथ्यू अर्नोल्ड साहित्य के उपयोग के बारे में बहुत कम सोचते हैं और इसके आनंद के बारे में भी बहुत कम सोचते हैं। ये किसका विचार है, किसने कहा? तो आपको चार ऑप्शन फिर दिए गए हैं मैथ्यू अर्नोल्ड के बारे में ये कहने वाला व्यक्ति कौन है? तो एच डब्ल्यू कौन है? H W Garrod. बाईस नंबर पे what kind of work is Arnold's Merope. जो अर्नोल्ड का मीरोप है वो किस तरह का वर्क है? अर्नोल्ड का मीरोप किस तरह का वर्क है दोस्तों? चार ऑप्शंस हैं, कैसा वर्क है आपको बताना है। तो ये एक भी, ये भी एक कैसी है, एक ड्रामेटिक पोइम है दोस्तों। कैसा है मीरोप? एक ड्रामेटिक पोइम।
अगला, what kind of work is Arnold's the Street Traveller. जो मैथ्यू आर्नोल्ड हैं वो किस तरीके का वर्क है द स्ट्रेट रेवलर, आपको बताना है स्ट्रेट रेवलर किस तरीके का वर्क है। और ये तेईस नंबर का क्वेश्चन है हम लोगों का। तो आप पोएम थ्रू डायलॉग्स है दोस्तों, कैसी है? आप पोएम्स थ्रू डायलॉग है, यानी कि आर्नोल्ड की द स्ट्रेट रेवलर किस तरीके का वर्क है। तो ये एक कविता है जो संवादों के माध्यम से कही, आ, लिखी जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, फोर्थ नंबर का, wandering between two worlds, one dead and other powerless to be born, with nowhere yet rest my head. दो दुनियाओं के बीच भटकते हुए, समझिएगा आंसर हिंदी में, सॉरी, आ, क्वेश्चन की हिंदी को समझ लीजिएगा क्योंकि आपको सिर्फ इसी में दिक्कत होता है, तो मैं ट्रांसलेट कर देता हूँ इसे। दो दुनियाओं के बीच भटकते हुए, यानी कि वॉन्डरिंग का मतलब भटकते हुए, बिटवीन टू वर्ल्ड्स, दो दुनियाओं के बीच में, और एक क्या है, वन डेड, एक मरा हुआ है, दूसरा जन्म लेने के लिए शक्तिहीन है, यानी कि other powerless to be born, जन्म लेने के लिए शक्तिहीन है, जन्म लेने के लिए बिल्कुल भी शक्ति नहीं बची है। With nowhere yet to rest my head, मेरे सिर को आराम करने के लिए कहीं पर भी कोई जगह नहीं है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इन चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन आपका सही है, आपको बताना है कहाँ पर। तो ग्रांड क्या आएगा, ग्रांड चेस्ट्रियूज, चार्ट्रियूज, सॉरी ग्रांड चार्ट्रेस। तो जो ग्रांड चार्ट्रेस आपका ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, O strong soul by what shore tarriest thou now, for that force surely has not been left vain. हे बलवान, ओ स्ट्रांग सोल, हे बलवान आत्मा, तू अब किस किनारे पर ठहरे। बाय व्हाट शोर, क्योंकि वह बल निश्चय ही व्यर्थ नहीं गया है। क्या कहा कि surely has not left vain, क्योंकि वो बल निश्चित ही व्यर्थ नहीं गया है। ये चार ऑप्शंस फिर आपके सामने हैं, आपको बताना है। About his father in the elegy Rugby Chapel, option कौन सा होगा? ए वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। ये लाइनें कहाँ से ली गई हैं? अब रग्बी चैपल से ली गई हैं। और रग्बी चैपल की मृत्यु से दुखी होकर के मैथ्यू अर्नोल्ड ने, सॉरी, अपने पिता की मृत्यु से दुखी होकर के मैथ्यू अर्नोल्ड ने रग्बी चैपल एलेजी की क्या की थी, रचना की थी दोस्तों। छब्बीस number, for what bears out the life of mortal man, this that from change to change their being roles. छब्बीस नंबर क्वेश्चन हमारा कहता है कि किस बात से किस बात से जो मोर्टल मैन है, नाश्वर क्षणिक, आ, नष्ट होने वाले मनुष्यों के जीवन घिस घिस जाता है, यानी कि घिस घिस करके व्यतीत होता है, एक ही परिवर्तन से लेकर उनके होने वाले रोल को बदलने तक। क्या कहा गया? एक ही परिवर्तन से लेकर के, for that from change to change their being roles, उनके होने वाले रोल को बदलने तक। ये लाइनें कहाँ से ली गई हैं, आपको इस लाइनों के बारे में बताना है। तो ये लाइनें जो ली गई हैं वो दी स्कॉलर जिप्सी से ली गई हैं। कहाँ से ली गई हैं? दी स्कॉलर जिप्सी। और दी स्कॉलर जिप्सी भी 1853 में पब्लिश हुई थी दोस्तों। कब? 1853 में। और ये कैसी पोइम है, ध्यान रखिएगा, टोपोग्राफिकल पोइम है जो कि 250 लाइनें हैं इसमें, और सेवनटीन सेंचुरी ऑक्सफोर्ड स्टोरी इसमें होती है। आ, एक जोसेफ ग्लैनविल होती हैं, आ, उनकी एक वर्क होता है the vanity of dogmatizing. Clear है दोस्तों? नेक्स्ट 27 नंबर की बात करें, why faintest thou I wander till I dead, room on the light we sought is shining still, dost thou ask proof our tree. Hindi क्या कहती है, हिंदी समझिएगा। तू क्यों मूर्छित होकर, तू क्यों, फेंट मीन्स होता है मूर्छित होना, तू क्यों मूर्छित होकर मैं मरते दम तक भटकता रहा। जिस प्रकाश को हम चाहते थे, जिस प्रकाश को, द लाइट बी सॉट, जिस प्रकाश को हम चाहते थे, is shining still. Okay, dost thou ask proof our tree. उन्होंने कहा उस पर फिरना फिर भी चमक रहा है, क्या तू हमारे वृक्ष का प्रमाण माँगता है, क्या तू हमारे वृक्ष का प्रूफ माँगता। ये कहाँ से लिया गया है? फिर से आपके पास चार ऑप्शन है, <clears throat> थायरसिस, स्कॉलर जिप्सी या रग्बी चैपल या नन। इनमें से आपको एक बताना है। 27 पर थायरसिस से, कहाँ से? थायरसिस से लिया गया है। और थायरसिस मैथ्यू अर्नाल्ड ने अपने दोस्त जिनका नाम था आर्थर ह्यू क्लॉग, उनकी मृत्यु से दुखी होकर के लिखा है और इसको पब्लिश करवाया गया था 1866 में। लिखा गया था 1865 में, ठीक है। कब लिखा था? 1865 में। लेकिन कहीं-कहीं जो पब्लिशिंग डेट है उसमें थोड़ा सा हमने कई बुक्स में देखा तो कहीं 67 भी दे रखा है, लेकिन आपको जो टिक करना है वो 66 ही टिक करना है दोस्तों।
और यहाँ पर ये भी बता दूँ, थायरसिस का जिक्र आया तो जो थायरसिस है वो एक पोस्टरल एलेजी है, ठीक है। इनके दोस्त आर्थर ह्यू क्लॉक के लिए लिखी गई, ये तो मैं बता देता हूँ। मेरा क्वेश्चन ये है, आपको कमेंट बॉक्स में करके दिखाना है, जो आर्थर ह्यू क्लॉक थे उनकी मृत्यु कब हुई और कितनी उम्र में हुई थी, यानी कि कितने वर्ष की अवस्था में मैथ्यू आर्नल्ड के दोस्त की मृत्यु हो गई, जिनके याद में श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए उनकी जिनकी मृत्यु से दुखी होकर के मैथ्यू आर्नोल्ड ने थायरसिस को लिखा था। आपको उन कवि का जो है कब मरे वो सन बतानी है और कितनी आयु में मरे वो बताना है, ठीक है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में। 28 नंबर क्वेश्चन कहता है, and we are here as on a dark lean plain swept, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा। Swept with confused alarms of struggle and flight, Dover Beach की ये लाइन है दोस्तों, कहाँ से ली गई? डॉबर बीच से। और हम यहाँ एक अंधेरे मैदान की तरह संघर्ष और उड़ान में भ्रमित अलार्म के साथ बह गए। तो ये डॉबर बीच की लाइन है और डॉबर बीच के बारे में मैं पहले भी बता चुका था कि ये अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ सड़सठ में ये पब्लिश हुई थी डॉबर बीच। ये भी एक इलेजी है और इसमें जो लेमेंट करते हैं over the loss of religious faith, जो व्यक्तियों का रिलीजियस फेथ है वो कम होता चला जा रहा है, ठीक है, किसके बढ़ते हुए? The science and trade, okay, in the Victorian age, वो उस पर थोड़ा सा चिंता व्यक्त करते हैं इस पोइम में, तो उसी के ऊपर इन्होंने लिखा है। इसमें आ, जो डॉबर बीच कविता का नाम है, ये डॉबर नामक एक जगह है, बंदरगाह है, वहाँ पर ये खड़े हुए हैं और ये अपनी न्यूली वेड यानी कि अपनी पत्नी के साथ वहाँ पर घूमने के लिए गए हैं, तो वहीं पर इस कविता को लिखते हैं, वहीं के अनुभव होते हैं दोस्तों। इतना क्लियर हो गया। अट्ठाईस ट्वेंटी एट में क्या है हमारा? डॉबर बीच है। <clears throat> अगला क्वेश्चन हमारा कहता है twenty nine, who saw life steadily, who saw life steadily and saw it whole. फिर आगे कहता है the mellow glory of the attic stage. एक क्वेश्चन छूट गया मुझे लग रहा है, उनतीस नंबर यहाँ से गायब है, मिस हो गया, माफ़ करिएगा, उनतीस नंबर यहाँ से मिस हो गया है।
ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन, अ, उसमें था कि जो आर्नोल्ड होते हैं, आर्नोल्ड को ऑक्सफोर्ड में पुरस्कार दिया जाता है एक कविता के लिए, वो क्रॉमवेल कविता होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, वो छूट गया। चलो मैं अगली वीडियो में उसको ऐड कर दूंगा दोस्तों। थर्टी नंबर क्या कहता है, हु सा लाइफ स्टीडली, जिसने जीवन को स्थिर देखा, जिसने जीवन को स्थिर देखा, steadily, and saw it whole, उसे पूरा देखा। The mellow glory of the attic stage, ये लाइनें जो हैं, हु सा लाइफ स्टीडली, यही बताना है। तो ये टू अ फ्रेंड की हैं दोस्तों। ये लाइनें कहाँ से हैं? To a friend. To a friend क्या है, ये किनका मैं डिस्कस नहीं किया था अब तक, मैं बता देता हूँ इसके बारे में। अ, पिछली दो वीडियोस में भी इस सॉनेट को मैंने, अ, नहीं बताया बिल्कुल भी कुछ भी। तो जो मैथ्यू आर्नोल्ड का टू अ, अ, फ्रेंड था, तो ये एक सॉनेट का नाम था टू अ फ्रेंड। क्या था? एक सॉनेट है जो कि 1848 में, यानी कि जो शेक्सपियर सॉनेट आया था उससे पहले इन्होंने इसको पब्लिश करवाया था 1848 में। और ये जो सॉनेट था, इनकी एक, आ, दोस्त थे, आप कई बार उनका नाम हम ले चुके हैं, आर्थर ह्यू क्लॉक। और इसमें, आ, कुछ ग्रेट, आ, राइटर भी होते हैं, होमर एंड सोफोक्लिस, उनको भी डिस्कस करते हैं इसी पोइम में। तो कभी-कभी पूछ लिया जाता है होमो एंड सोफोक्लिस, सोफोक्लीज को कौन सी पोइम में मैथ्यू आर्नोल्ड डिस्कस करते हैं, जिक्र करते हैं, तो टू अ फ्रेंड में दोस्तों, आर्थर ह्यू क्लॉक के अलावा किसको। अब 31 नंबर पे अगर हम बात करें, when was Matthew Arnold born, Matthew Arnold का जन्म कब हुआ, तो आपको बताना है 31 नंबर, मैथ्यू आर्नोल्ड का जन्म 1822 में। और कमेंट बॉक्स में हमें करके दिखाना है, बताना है कि इनका जन्म हुआ इसी डेट में। एक ऐसे राइटर हैं जो हमारे PGT में रखे हुए भी हैं, सिलेबस में भी हैं, उनकी मृत्यु हुई। मैथ्यू आर्नोल्ड का जन्म और उनका इस दुनिया में आगमन, उस कवि का, उस पोइट का नाम बताना है आपको कमेंट बॉक्स में दोस्तों। अगला, when did Matthew Arnold die, Matthew Arnold की मृत्यु कब हुई, तो 1888 में इनकी मृत्यु हुई। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और कि अठा जब इनकी मृत्यु हुई देखो यहाँ पे समझिएगा, जब मैथ्यू आर्नोल्ड का जन्म हुआ तो इस डेट पे किसी की मृत्यु हुई, और जब मैथ्यू आर्नोल्ड की मृत्यु हुई तो इस डेट पे किसी का आगमन हुआ, दैट मीन्स जन्म हुआ। वो दोनों कवि के नाम बताना है आपको। हमने और हमने ये दूसरी जो वीडियो बनाई है मैथ्यू आर्नोल्ड की, उसमें इस बात को डिस्कस किया है दोस्तों। According to Arnold poetry is, Arnold के अनुसार पोएट्री क्या है, तो पोएट्री क्या है, अ क्रिटिसिज्म ऑफ लाइफ है दोस्तों। ये वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, ठीक होगा। आर्नोल्ड प्लीड्स फॉर, चौंतीस नंबर पे आर्नोल्ड प्लीड्स फॉर किसका एक मेथड देते हैं, मैथ्यू आर्नोल्ड के द्वारा एक मेथड दिया जाता है, वो कौन सा मेथड देते हैं, ब्लैक स्टोन, येलो स्टोन या टच स्टोन, तो ये टच स्टोन मेथड देते हैं भाई। इसके बाद Arnold regards Dryden and Pope as the classical English. पैंतीस नंबर को आपको बताना है कि आर्नोल्ड ड्राइडन, आर्नोल्ड जो थे वो रिगार्ड्स मानते हैं किसको, ड्राइडन और पोप को अंग्रेजी का क्या मानते हैं, एक क्लासिकल यानी कि शास्त्रीय कवि मानते हैं। तो बताना है क्लासिकल, ये बताओ। चार ऑप्शंस आपके सामने दिए हैं, एक ऑप्शन सही है तो प्रोज, कौन सा ऑप्शन, ए वाला ऑप्शन प्रोज, यानी कि जो आर्नोल्ड थे वो ड्राइडन और पोप को क्या मानते हैं, as the classical of English prose, as the classical of English prose. Who wrote the essay John Keats? John Keats essay किसने लिखा? बड़े प्यारे से क्वेश्चन है, ठीक है। जॉन कीट एसे किसने लिखा? छत्तीस नंबर क्वेश्चन, तो अर्नोल्ड ने। किसने लिखा? मैथ्यू अर्नोल्ड ने। अगला, Keats according to Arnold is, Matthew Arnold के अनुसार कीट हैं क्या हैं? कीट्स अर्नोल्ड के अनुसार क्या है? चार ऑप्शन, सैंतीस नंबर क्या है? Keats according to Arnold is Shakespeare. Arnold के अनुसार कीट को क्या माना अर्नोल्ड ने? शेक्सपियर। अगला, in which year he was appointed as private secretary to Lord Lansdowne. आपको वो साल बतानी है कौन सी साल मैथ्यू अर्नोल्ड को प्राइवेट सेक्रेटरी नियुक्त किया गया था लॉर्ड लैंसडाउन के लिए। किस वर्ष उन्हें लॉर्ड लैंसडाउन के निजी सचिव के रूप में नियुक्त किया गया, तो वो वर्ष बतानी है आपको। चार ऑप्शंस फिर आपके सामने है, तो वो थे अट्ठारह सौ सैंतालीस। कब इनको डेट याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, 1847 दोस्तों। अब अगला, Rugby Chapel is a poem by Matthew Arnold in the memory of his. किसकी याद में रग्बी चैपल को लिखा मैथ्यू आर्नोल्ड ने? मैथ्यू आर्नोल्ड ने रग्बी चैपल को, जो कि एक इलेजी है, किसकी याद में लिखी? फादर, मदर, बॉय, गर्ल, तो फादर। अगला, Matthew Arnold belongs to which age, कौन सी एज से बिलोंग करते हैं मैथ्यू आर्नोल्ड? आपको बताना है ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में, कमेंट में आपको करके बताना है कि मैथ्यू आर्नोल्ड कौन सी एज से बिलोंग करते हैं। मैं कई बार इस क्वेश्चन को बता चुका हूं आपको। अगला question, which of the following work not written by Matthew Arnold. ये चार ऑप्शंस हैं, चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन जो है वो मैथ्यू आर्नोल्ड के द्वारा, आ, कौन सा वर्क, कौन सा इसमें जो है वो मैथ्यू आर्नोल्ड के द्वारा नहीं लिखा गया है, तो वो कौन सा वर्क नहीं लिखा गया? इन मेमोरियम, ध्यान रखिएगा। जॉन कीट्स लिखा गया है, अभी अभी पीछे डिस्कस किया था, ठीक है। द स्टडी ऑफ पोएट्री लिखा गया। जॉन कीट्स है क्या? एक तो पोइट है, बड़े कंफ्यूजिंग है, इसीलिए इन क्वेश्चंस को रखा गया है। एक तो क्या है, पोइट है, हमारे सिलेबस में ही है, तो हम कंफ्यूज होंगे बहुत ज़्यादा। लेकिन मैथ्यू आर्नोल्ड के द्वारा एक ऐसे भी लिखा गया है जॉन कीट करके, उसका नाम है जॉन कीट्स, जो कि मैथ्यू आर्नोल्ड के द्वारा एक ऐसे लिखा गया। और उस ऐसे में मैथ्यू आर्नोल्ड ने जॉन कीट को क्या कहा? शेक्सपियर बोला। ध्यान रखिएगा, पीछे अभी अभी क्वेश्चंस को मैंने डिस्कस किया, तो इसलिए इसमें इन मेमोरियम ये जो है वो मैथ्यू आर्नोल्ड के द्वारा नहीं लिखा है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर ये बनता है तो फिर किसके द्वारा लिखा गया है? भाई study of poetry, culture and art के जॉन कीट, तीनों मैथ्यू आर्नोल्ड के हैं। बोले इन मेमोरियम नहीं लिखा गया तो किसके द्वारा लिखा गया, वो भी आपको कमेंट बॉक्स करना है कि कौन से राइटर थे जिन्होंने इन मेमोरियम को लिखा। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है ये, कई बार पूछा गया PGT के एग्जाम में। Empedocles on Etna by Arnold, Matthew Arnold की जो पोइम है वो, उस पोइम की थीम क्या है? एम्पेडोकल्स ऑन एटना 42 नंबर पे, तो ग्रीक थीम है, ध्यान रखिए। कौन सी थीम है? Greek theme. Empedocles on Etna द्वारा अर्नोल्ड की कविता पर क्या है? एक ग्रीक थीम। ए वाला ऑप्शन सही है हमारा। अगला क्वेश्चन, सोराब एंड रुस्तम, जो सोराब एंड रुस्तम है बाय अर्नोल्ड की, इज मीन्स है ऑन, कौन सी थीम पर? तो ये पर्सियन थीम पर, ई बना लो लास्ट में, पर्सियन थीम पर। किस पर है? पर्सियन थीम, बल्कि ये एक पर्सियन एपिक है, ध्यान रखिएगा पर्सियन, तो इसीलिए ऑप्शन कौन सा ठीक होगा हमारा? पर्सियन थीम, पर्सियन एपिक है फिरदौसी का शाहनामा।
तो उस पर आधारित है मैथ्यू आर्नोल्ड की कविता सोहराब एंड रुस्तम, जिसमें टोटल लाइनें कितनी हैं आप तुरंत कमेंट बॉक्स करिएगा, मैं पिछले बता चुका हूँ। अर्नोल्ड की डॉवर बीच डिपिक्ट करती है, मैथ्यू आर्नोल्ड का जो डॉवर बीच है वो डिपिक्ट करता है क्या चीज़? डिपिक्ट, डिपिक्ट का मतलब होता है दर्शाना। किस चीज़ को? जब हम डॉवर बीच को डरते हैं, डरते हैं, पढ़ते हैं, जब भी हम लोग डॉवर बीच को पढ़ते हैं तो क्या पता चलता है इससे, किस चीज़ को दर्शाता है? अर्नोल्ड की जो डॉवर बीच है वो किस चीज़ को दर्शाता है? मॉडर्न कंडीशन को, एंशिएंट कंडीशन या मिडाइवल लाइफ या डॉवर सिटी, किसको? चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शंस में से ठीक करके देखो। आज अगर आपको दिक्कत होगी तो कल जब पेपर में बैठोगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है। तो आज अगर किसी भी मुश्किल का सामना हो रहा है तो उन मुश्किलों को दूर भी किया जा सकता है। आप लगातार कोशिश करते रहेगा, एक समय ऐसा ज़रूर आएगा कि ऑप्शन अपने आप लगने लगेंगे। तो मॉडर्न कंडीशन थी दोस्तों, वो मॉडर्न कंडीशन को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंतित थे कि लगातार क्या था कि जो लोग थे वो उनके अंदर से loss of religious, loss of religious faith जो है वो गायब होता जा रहा है, यानी कि जो रिलीजियस फेथ था लोगों के अंदर वो ख़त्म होता जा रहा था और ज़्यादातर लोगों के अंदर क्या बढ़ता जा रहा था, science and trade, growth of science and trade. ये विक्टोरियन एज की चीज़ थी। तो एक चीज़ ये है, डॉवर बीच कब पब्लिश हुई थी आप ये बता दीजिए, बस कमेंट बॉक्स में ये बता दीजिए डॉवर बीच पब्लिश कब हुई थी। और जब ये पब्लिश, एक क्वेश्चन और डॉवर बीच से ही मैं पूछ लेता हूँ कि ये जो पब्लिश हुई है डॉवर बीच वो है क्या, लैरिक है, इलेजी है, क्या है? ओके, ये बताना है। और इसमें डॉबर क्या है। छियालीस नंबर देखो हमारा क्या है, Thyrsis by Arnold is an elegy on the death of. Thyrsis जो है वो एक इलेजी है और किसकी मृत्यु से दुखी होकर के लिखा गया है, तो आर्थर ह्यू क्लॉग। किसकी मृत्यु से दुखी होकर के लिखा गया, आर्थर ह्यू क्लॉग। अब आपको कमेंट बॉक्स में करना है थायरसिस की पब्लिशिंग डेट बताना है। ए पास्टोरल इलेजी है, मैं ही बता देता हूँ। पब्लिशिंग डेट, रिटर्न डेट, इसके बाद में दोस्त का नाम तो आ ही गया आर्थर ह्यू क्लॉग। और क्या बताना है, जो आर्थर ह्यू क्लॉग थे उनकी मृत्यु और कितनी उम्र में हुई थी, ये सब चीज़ें आपको कमेंट बॉक्स में करना है थायरसिस के बारे में। और आपके थायरसिस को लेकर के आपको कुछ पता हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कर करके बता सकते हो हमें।
We mortal million lives alone, we mortal million lives alone. सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है, इसको जरा समझिएगा कि हम नश्वर लाखों अकेले रहते हैं, यानी कि आ, हम ये तो जानते हैं कि एक दिन हमको मरना है हंड्रेड परसेंट, तो जब हमको एक दिन मरना है लेकिन फिर भी हम अकेले रहते, लाखों लोगों के रहते हुए भी हम अकेले अकेले रहते हैं, यानी कि हमें लोगों से, लोगों की कोई परवाह नहीं है समाज में रहने वाले लोगों से। ओके, डेट मीन स्वार्थी जिसे हम कह सकते हैं। फिगर्स इन इक्कीस में बात कही गई है, तो ये तो एक ही पोइम हो सकती है मैथ्यू अर्नोल्ड की, किसमें? टू मार्गरेट, किसमें? टू मार्गराइट। तो जो मार्गराइट थी, ये मार्गराइट टू मार्गराइट के बारे में थोड़ा कोई बताएगा मुझे? टू मार्गराइट के बारे में थोड़ा कोई बताएगा? मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। आइसोलेशन टू मार्गराइट की अगर हम बात करते हैं तो ये जो है अठारह सौ सत्तावन में पब्लिश हुई थी और ये एक लव लिरिक थी। कुछ जो क्रिटिक्स थे उनका ऐसा बिलीव था कि जो मार्गराइट थी वो एक रियल कैरेक्टर थी और ये एक फ्रेंच गर्ल थी जिनसे अर्नोल्ड मिले अपनी छुट्टियों के दौरान दौरान जब ये उन्नीस सौ अड़तालीस और उनचास में जब ये छुट्टियों के दौरान स्विट्जरलैंड गए थे तब इनकी मुलाकात इस फ्रेंच गर्ल से हुई थी। ओके, और देखते ही देखते मैथ्यू अर्नोल्ड ऐसा क्रिटिक मानते हैं कि ऐसा माना जाता है कि जैसे ही इन्होंने मार्गराइट से मिले, मुलाकात की, देखा तो ये फेल इन लव, उनसे प्रेम करने लगे थे और वही उनकी यादें को लेकर के इन्होंने टू मार्गराइट इलेजी को लिखा। ये भी एक इलेजी है, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। अगला देखो, Culture and Anarchy was written by, Culture and Anarchy किसके द्वारा लिखा गया है? मैथ्यू अर्नोल्ड के द्वारा। कल्चर एंड एनार्की अठारह सौ उनहत्तर में पब्लिश हुई। कब आई थी ये कल्चर एंड अनार्की? अठारह सौ उनहत्तर में। ध्यान रखना, ये इनका मैथ्यू अर्नोल्ड का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेंट्रल वर्क था दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्या था ये? इनका मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेंट्रल वर्क था जिसमें बहुत सारे इम्पॉर्टेंट शब्दों का यूज किया था। अगर मैं बात करूं तो इसी में इन्होंने एक टर्म यूज किया था, हैब्रिज्म।
एक और शब्द यूज किया था वो फिलिस्तीन। तो यहाँ पे जो हैब्रिज्म वर्ड इन्होंने इसी में यूज किया था कल्चर एंड अनार्की, जो कि पब्लिश हुई थी अठारह सौ उनहत्तर में, 1869 में। तो उसमें जो हैब्रिज्म वर्ड यूज किया था वो किसके लिए यूज किया था, तो इन्होंने ये यूज किया था फॉर मॉरल एजुकेशन के लिए। मैथ्यू आर्नोल्ड बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, इसीलिए मैं इसे आपको कहानी के रूप में बता रहा हूँ। और जो फिलिस्तीन वर्ड यूज किया था वो कॉमर्शियल मिडिल क्लास के लोग थे वहाँ के, उनके लिए यूज किया था दोस्तों, कॉमर्शियल मिडिल क्लास के लोगों के लिए, जिस ठीक है। एक और बारबेरियंस, वो था एस्टोक्रेटिक क्लास के लिए यूज किया था इन्होंने। एक शब्द था बारबेरियंस, वो एस्टोक्रेटिक जो दिखावटी दुनिया नहीं होती है, कुछ लोग होते हैं वो दिखावा की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं, शो ऑफ करने में, तो वही उनके लिए उन्होंने एस्टोक्रेटिक जो क्लास थी उसके लिए यूज किया। तो ये था कल्चर एंड अनार्की के बारे में। मैं थोड़ा और भी जब डिटेल से एक एक वर्क को डिटेल से पढ़ाऊँगा तब मज़ा आएगा पढ़ने में इसको। अभी तो बायोग्राफी चल रही है सभी की, एक राइटर बचे हैं PGT में बायोग्राफी पढ़ाने के लिए, बाकी सभी राइटर हम कवर कर चुके हैं जितने भी आपके PGT के राइटर हैं, आ, सिर्फ एक राइटर रह गए हैं, उनको भी मैं जल्दी ही बना दूंगा। अगला क्वेश्चन देखिए, according to Arnold, Matthew Arnold के अनुसार चौसर इज आ, चौसर क्या है मैथ्यू आर्नोल्ड के अनुसार? यहाँ पर चार ऑप्शंस फिर से दिए हैं, not a great classics. Matthew Arnold के अनुसार चौसर क्या है, कोई महान क्लासेस क्लासिक्स नहीं है, not a great classes, ए वाला ऑप्शन। और आज की वीडियो का last question, literature and dogma क्या है? Literature and dogma by Arnold का डील विद किसको डील करता है? तो ये मैं एक बार पहले भी क्वेश्चन शायद आ चुका है, रिपीट तो नहीं हो गया। पोएट्री एंड रिलीजियन को डील करता है। किसको डील करता है literature and dogma? Poetry and religion. ये जो लिटरेचर एंड डॉगमा है पब्लिश कब हुआ था? 1873 में दोस्तों। कब पब्लिश हुआ था? 1873 में। और इसमें आ, बहुत ही इम्पोर्टेंट, इसको एक अलग से ही वीडियो बना दी जाए तो ज़्यादा बेहतर है बताने से, क्योंकि इम्पोर्टेंट है। चलो, ये आज की लास्ट वीडियो, लास्ट क्वेश्चन था दोस्तों, और आगे भी हम लोग इसके बारे में पढ़ते रहेंगे। अगर कुछ इम्पोर्टेंट लगेगा मैथ्यू आर्नोल्ड के बारे में तो बताते रहेंगे दोस्तों। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।